तो यार हमने गेमिंग, नॉन गेमिंग, सस्ते और महंगे हर तरह के माउस रिव्यू कर रखे हैं, बट आज हैं तीन तरह के अतरंगी सतरंगी माउस जो शायद ही तुमने देखे होंगे, <laughs> वैसे हो सकते देख भी लिए हो। तो पहले भाई हमारे पास ये जेब्रोनिक्स का डॉल्फिन माउस। तो कुछ ऐसा इसका बॉक्स है, सामने माउस छाप रखा है, बिल्कुल डॉल्फिन की शक्ल है भाई। और ये उल्टा, उप्स शिट भाई, इसे कहते हैं इतनी अनबॉक्सिंग करने के बाद भी बुरा हाल। तो ये रहा अपना माउस और इसके अंदर क्या क्या निकला है, और निकली है एक ब्लूटूथ माउस है, तो कनेक्शन के सारे प्रोसीजर है। हम्म, अच्छा जी ठीक है, खुद ही कर लें, ये इतना ज्ञान नहीं चाहिए हमें। तो देख सकते हो भाई कैसा व्हाइट कलर का चमकता धमकता एकदम डॉल्फिन की शेप में आ रखा है माउस। यहाँ सामने जेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग, और ये पूरा पार्ट अपना ग्लॉसी फिनिश में आता है, तो स्क्रैच का पूरा खतरा है भाई। यहाँ पर थोड़ा ऐसे हाथों को भी अपने ना सॉफ्ट सॉफ्ट रखना है इस पे। <laughs> बाकी ये वाला अपना पूरा पार्ट नीचे का जो है ये अपना पूरा मैट फिनिश में है, और ज्यादातर स्क्रैच नीचे ही आते हैं। तो ये रहा अपना लेफ्ट राइट का बटन। भाई ये देख रहे हो बहुत ही ज्यादा साइलेंट भाई, आवाज ही नहीं है। एंड ये रहा इसका स्क्रॉल व्हील, जहां से भाई तुम स्क्रॉलिंग करोगे, बीच में नहीं है साइड में, एकदम थंब की पोजीशन पे सेट है भाई। एंड ये शेप पूरी ऐसे दे रखी है एर्गोनॉमिक फील देने के लिए, तो मेरा हाथ तो भाई पूरा एडजस्ट हो जाता है आराम से इस पे। एंड नीचे की साइड यहाँ पर अपनी पैडिंग दे रखी है ताकि ये बिल्कुल स्मूथ स्लाइड हो। और यहाँ नीचे की तरफ हमारा ऑन ऑफ बटन मिलता है हमें, और इसको अगर खोलें तो यहाँ पर रिसीवर है और यहाँ पर एक डलेगी डबल ए बैटरी, और यहाँ पर सेंसर वगैरह लगा हुआ है। तो भाई इस मैनुअल के हिसाब से ना अगर ब्लूटूथ पे कनेक्ट करना है तो उसके लिए कोई स्विच नहीं दे रखा, जस्ट नैनो रिसीवर जो है ना वो हटा देना अगर लगा रखा है तो, और फिर इसको पावर ऑफ कर देना, फिर 10 सेकंड बाद ऑन करोगे तो फिर ये अपने आप ब्लूटूथ डिवाइसेस में शो कर देगा जिस भी डिवाइस से तुम्हें कनेक्ट करना है।
भाई ने बोला करने का तो करने का।
और अगर एक डिवाइस के बजाय दूसरे से कनेक्ट करना है तो फिर पहले वाले से तुम्हें डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा,
भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये?
समझ रहे होगे। एक टाइम पे एक ही डिवाइस सपोर्टेड है, और ब्लूटूथ वर्जन 5.0 है तो कनेक्टिविटी स्मूथ हो जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी उसमें। और 10 मीटर तक की रेंज है इसकी। बाकी यार सेल इसके अंदर हमें नहीं मिलता। बाकी भाई सेल इसके अंदर मुझे लगता है देना चाहिए था, ये गलत करा भाई जेब्रोनिक्स आपने, बहुत गलत। सेल दो। तो भाई सेल पहले ही मंगा के रखे थे मैंने, क्योंकि इन तीनों में सेल नहीं मिलते हमें। <laughs> क्या जमाना आ गया है। तो इन माउस के अंदर हम ड्यूरासेल वाले सेल यूज करने वाले हैं। अपने पास डबल ए बैटरी भी है और ट्रिपल ए बैटरी भी है। ड्यूरासेल का नाम तो सुना ही होगा भाई तुमने, इतने लॉन्ग लास्टिंग होते हैं ना ये, मतलब तुम्हारा माउस मर जाएगा लेकिन सेल नहीं मरेगा। <laughs> मतलब टीवी के रिमोट वगैरह में यूज करते हो तो भाई एक साल तक चलने की गारंटी लेते हैं ड्यूरासेल वाले कि तुम्हारा रिमोट एक साल चलेगा। बाकी अब देखेंगे माउस में कितना टाइम चलेगा। <laughs> नॉर्मल वाले जो सेल आते हैं ना मार्केट में, उनसे तो भाई ये डेफिनेटली काफी ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। मैं खुद यूज करता हूँ यार इन्हें, कौन बार बार सेल बदले यार, काम रुक जाएगा हमारा। तो भाई अपना सेल निकाला जाए और माउस में डाला जाए। <laughs>
A few moments later.
तो ब्लूटूथ डिवाइस दिखा रहा है यहाँ पर कि भाई पेयर करना हो तो यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे और अपना माउस जो है पेयर हो चुका है। यहाँ देख सकते हो रिसीवर भी यहाँ पर मैंने कनेक्ट नहीं किया। बाकी वेट की बात करें तो कुछ 90 ग्राम्स का इसका वेट है सेल डालने के बाद। एंड अगर कंफर्ट की बात करें तो वैसे तो हाथ में लेने के बाद स्मूथ लगता है एंड आराम से टेबल पे भी तुम इसे यूज कर सकते हो, पर मैं माउस पैड रिकमेंड करूंगा क्योंकि वो ज्यादा सही रहेगा। पर ऐसे टेबल पे भी कोई दिक्कत नहीं आती यूज करने में। और जैसे ही हाथ में लो ना तो भाई फील तो अच्छी आती है एंड अर्गोनॉमिक है भाई डेफिनेटली, तो लॉन्ग यूसेज पे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से काम कर सकते हो भाई। डेफिनेटली एक नया सा एक अलग सा लुक मारता है भाई अगर तुम इसे अपने सेटअप पे भी रख के यूज करोगे। नॉर्मल माउस से तो बड़ा यूनिक लगता है देखने में। और ब्लूटूथ है तो उसका फायदा भी मिलेगा कि अगर ये रिसीवर खो जाए तो भाई दिक्कत नहीं आएगी, ब्लूटूथ चलाओ। 1200 डीपीआई पर ये ऑपरेट करता है और उसे हम चेंज नहीं कर सकते, वो फिक्स है भाई। तो यूनिक टाइप का माउस चाहिए तो उस हिसाब से ठीक लगा मुझे। और जो बटन है ना इसके, उसमें एक चीज लगी कि राइट वाला बटन तो बढ़िया ऑपरेट होता है, साइलेंट है काफी और क्लिक करने में भी दिक्कत नहीं आती। बट जो लेफ्ट वाला बटन है ना उसको अगर प्रेस करो ना तो वो थोड़ा सा टाइट है एंड ये प्लास्टिक भी इसका थोड़ा सा आवाज करता है यहाँ से, तो मे भी हो सकता है मेरे वाले माउस में थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो सकता है। इसके अलावा बाकी सारी चीजें बढ़िया है इसकी। स्क्रॉल व्हील पर भी रबराइज टेक्सचर है तो पूरी ग्रिप मेंटेन हो जाती है बढ़िया वाली, सब बढ़िया एकदम। स्क्रॉल यूनिक अप्रोच है एक। नेक्स्ट है भाई अपना पोर्ट्रॉनिक्स की तरफ से Portronics Toad Ergo. बढ़िया डब्बा दिया नहीं उन्होंने, मैं नया डब्बा एक्सपेक्टेड था पर कोई बात नहीं। Let's see the mouse. ओहो माउस तो बढ़िया लग रहा भाई। और अंदर क्या क्या है, कुछ पुस्तकें, वारंटी कार्ड और एक इसकी यूजर मैनुअल जिसमें पता नहीं क्या क्या लिखा है। माउस के लिए कौन पढ़ेगा इन्हें। <laughs> तो देख सकते हो कुछ ऐसी सी लुक है अपने माउस की, बिल्कुल एकदम भाई <laughs> अजीब सा है बड़ा <laughs> दिखने में। यहाँ पर ऐसे लाइंस देख सकते हो बिल्कुल एकदम भाई ग्रिप मेंटेन करने के लिए टेक्सचर दे रखा है पूरा, और ये टेक्सचर यहाँ तक जाता है। एंड यहाँ पर अपने लेफ्ट राइट बटन दे रखे हैं और ये बीच में अपना स्क्रॉल व्हील, इस पे भी ऐसे रबराइज ग्रिप दे रखी है और ये चमकता है भाई, क्रोम फिनिश दे रखी है यहाँ पर भी। बाकी आप पोर्ट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग और ये रहा अपना डीपीआई वाला बटन, और दो बटन यहाँ पर मिलते हैं हमें बैकवर्ड और फॉरवर्ड ऑपरेट करने के लिए। बाकी नीचे से देख सकते हो कि बिल्कुल मैट फिनिश में आता है। वैसे तो पूरा माउस मैट फिनिश में आता है बट ऊपर से ना काफी ज्यादा प्रीमियम सा टेक्सचर दे रखा है ताकि एकदम अच्छे से हाथ में लेती फील आ जाए। बाकी ये रहा अपना नैनो रिसीवर 2.4 गीगाहर्ट्ज वाला एंड ये ऑन ऑफ स्विच, और यहाँ पर डलेंगी अपनी दो ट्रिपल ए बैटरीज, इन्हें भी डाल लें और ये ऑन हो चुका है माउस। भाई कुछ भी कहो यार, लुक वाइज प्रीमियम तो बहुत ज्यादा लगता है ये। ऐसे देख करके ना स्टैंड आउट सा करेगा कि भाई ये क्या रखा हुआ है, माउस तो लग ही नहीं रहा है। एंड अगर कंफर्ट की बात करें तो ऐसे करके इसे पकड़ सकते हैं और नीचे से भाई अरे भाई स्मूथ है यार, टेबल पे भी बिल्कुल एकदम स्मूथ लग रहा है। तो ये बिना माउस पैड के तुम बढ़िया यूज कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम्हें। और जैसे हम इसे होल्ड करते हैं ना तो बिल्कुल एकदम हाथ सेट बैठता है पूरा। पर है यार ये राइट हैंडेड के लिए, अगर लेफ्ट हैंडेड हो तो फिर तुम्हारे काम का नहीं है ये। तो जैसे इसे मैं लैपटॉप के अंदर यूज भी कर रहा हूँ ना भाई, बढ़िया लग रहा है, एकदम मस्त वाली फीलिंग आ रही है, एकदम अलग सा ही एक्सपीरियंस है जो तुमने कभी ऐसे लिया नहीं होगा। <laughs> तो डेफिनेटली एक अर्गोनॉमिक फील तो है इसमें एंड कंफर्ट भी बहुत सही है इसका, आराम से यूज वूज कर सकते हो, लॉन्ग आवर्स तक भी दिक्कत नहीं आती। अब क्योंकि ये ब्लूटूथ नहीं है तो रिसीवर संभाल के रखना पड़ेगा भाई। और 10 मीटर्स तक की रेंज है इसकी भी, और कुछ 600 700 के आसपास का इसका प्राइस है, जो कि काफी ज्यादा सही है एक सस्ते Wireless Mouse के हिसाब से। भाई लुक्स में भी प्रीमियम है और भाई फील है बिल्कुल एकदम बढ़िया वाली। सेटअप पे रखोगे ना तो एक महँगा माउस लगेगा, मतलब सस्ता तो लगेगा ही नहीं है। मैं इसे जब से यूज कर रहा हूँ ना, हर बंदा आके देखता है कि भाई ये क्या ले रखा है तूने। <laughs> बाकी पोर्ट्रोनिक्स कहता है कि ये वाला जो एंगल है ना ये 57 डिग्रीज का है, तो कुछ होगा कंफर्ट से related. And power saving mode भी है इसके अंदर, तो अगर रखा रखा है यूज नहीं कर रहे तो ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाएगा एंड जैसे ही फिर यूज करना शुरू करोगे तो ऑन हो जाएगा, तो बैटरी लंबी चलेगी। <laughs> बाकी ड्यूरासेल तो चलती लंबी है तो हमने सीधा वही लगा दी। और ये जो डीपीआई एडजस्ट करने का बटन है, इससे मैक्सिमम 1200 तक डीपीआई एडजस्ट हो जाती है, 800, 1000 और 1200। तो अगर ऐसे स्टाइल का यूनिक माउस लेने की सोच रहे हो तो डेफिनेटली ले सकते हो, मेरे को तो बढ़िया लगा। एंड इसका वेट है भाई 110 ग्राम्स का, थोड़ा सा ज्यादा लगा मेरे को क्योंकि अगर 80-90 ग्राम्स तक होना माउस का वेट तो ज्यादा सही रहता है लॉन्ग यूसेज के हिसाब से, बट एर्गोनॉमिक है तो इतना ज्यादा दिक्कत नहीं देता। मुझे तो अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई, पर डिपेंड करता है भाई <laughs> इंसान टू इंसान। नेक्स्ट है भाई अपना Swiss Military की तरफ से एक और यूनिक डिजाइन का एर्गोनॉमिक माउस। माउस के साथ मिलती है एक यूजर मैनुअल, वाह नहीं देखनी हमें, पूरा मैट फिनिश रबराइज टेक्सचर, आहा हा। तो ये दिखने में काफी ज्यादा पोर्ट्रोनिक्स वाले की तरह ही लग रहा होगा भाई, बिल्कुल एकदम तीर का निशान है। एंड इसको भी बिल्कुल हम वैसे ही यूज कर सकते हैं जैसे पोर्ट्रोनिक्स वाले को करते हैं, बिल्कुल वैसी सी शेप है काफी हद तक, बिल्कुल सेम तो नहीं है यार, डिफरेंस तो है भाई। इसकी पूरी कर्व्ड है, इसकी भाई पूरी कर्व्ड नहीं है, यहाँ से ऐसे बेंड है। आगे से भी भाई अपना पोर्ट्रोनिक्स वाला ऐसी शेप में आता है और ये पूरी शार्क फिन वाली शेप में है, तो लुक्स में डिफरेंस तो है। इवन अपने माउस के टेक्सचर में भी डिफरेंस है, इस पे रबराइज टेक्सचर है और इस पे प्लास्टिक पे मैट टेक्सचर। तो यहाँ स्क्रॉल व्हील देख सकते हो, इसका भी रबराइज्ड है और ये लेफ्ट राइट बटन है अपने हाथ में पकड़ती भाई फीलिंग आ जाती है कि क्या पकड़ लिया ये, <laughs> अलग सी लुक है बिल्कुल। नीचे से देख सकते हो पूरा प्लास्टिक में है, यहाँ पर अपना नैनो रिसीवर है और यहाँ डलती है अपनी दो ट्रिपल ए वाली बैटरीज और ये ऑन ऑफ स्विच। ये भी अपने नैनो रिसीवर पे ही वर्क करता है, इसमें भी ब्लूटूथ नहीं है, ब्लूटूथ वाला सिर्फ जेब्रोनिक्स वाला है। इन Wireless Mouse में ना भाई रिसीवर संभाल के रखना, अगर वो हो गया ना तो ये अपाहिज हो जाएगा, <laughs> फिर ढूंढते रहना लेकर के, किसी काम का नहीं है। मैं तो लैपटॉप पे लगा छोड़ देता हूँ। <laughs> ऑन हो चुका है भाई माउस अपना, और यहाँ देख सकते हो अपनी जो लाल वाली सेंसर की लाइट है ना वो यहाँ पर भी दिखती है भाई, ये देखो। इसका पर्पस समझ नहीं आया मुझे, इससे बढ़िया आरजीबी दे देते हैं। <laughs> क्या करूंगा मैं इसको देख के, क्या मतलब है। यहाँ ब्रांडिंग वगैरह कर रखी है और ये वाला है अपना डीपीआई एडजस्ट करने का बटन और ये फॉरवर्ड और बैकवर्ड वाला बटन। देखो मुझे ना और कुछ पसंद आया ना है, इसका टेक्सचर बहुत पसंद आ रहा है भाई, इसे सॉफ्ट सॉफ्ट सा लग रहा है यार, मजा आ रहा है पकड़ने में। तो थ्री लेवल की डीपीआई एडजस्ट हो जाती है इसमें भी, 800, 1200 और 1600। ये अकेला माउस है जो 1600 डीपीआई के साथ आता है, बाकी दोनों में 1200 तक ही है। ठीक रहती है 1200 तक भी, कोई दिक्कत नहीं है यार, अपने अपने यूज है ही। <laughs> अब इससे गेमिंग करने तो बैठोगे नहीं तुम, तो ये भी अपना यूज करो ना तो भाई एक फीलिंग तो अलग सी आती है। थोड़ा टाइम लगेगा हैबिचुअल होने में, बट अर्गोनॉमिक फील है इसलिए कंफर्ट बहुत बढ़िया मिलेगा तुम्हें। और इसके अंदर भी स्लीप मोड दे रखा है, अगर यूज नहीं करते तो आठ मिनट के बाद ही ऑटोमेटिकली पावर ऑफ हो जाएगा, बैटरी बच जाएगी, फिर यूज करोगे दोबारा तो ऑन हो जाएगा अपने आप। और इसका प्राइस भी कुछ सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास है, तो उस हिसाब से मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी, मतलब ठीक है। बिल्ड क्वालिटी भी डिसेंट सी है, बहुत ज्यादा बढ़िया तो नहीं मिलेगी इस बजट में, पर काम चल जाएगा। माउस में करना ही क्या, फेंकना थोड़ी है भाई किसी के मुंह पे दे के तुम्हें, तो आराम से टेबल पे रखो और यूज करो और लोगों को भी दिखाओ कि देखो हम क्या यूज कर रहे हैं। <laughs> अलग से प्राणी खरीद रखे हमने माउस के नाम पे। तो ये थे अपने तीनों माउस। मुझे सही बताऊं सबसे बढ़िया पोर्ट्रोनिक्स वाला लगा। अगर बिल्ड क्वालिटी या हर चीज़ के मामले में बात करें, पोर्ट्रोनिक्स यार ब्रांड भी तो है ना, फिर तो इज्जत वाली बात है। मतलब जेब्रोनिक्स भी ब्रांड है, बट इसकी थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी मुझे हल्की सी लगी। मतलब वो जो मैंने क्लिक वाला इशू बताया था, तो मे भी हो सकता है मेरी यूनिट में हो, बाकी माउस ये भी बहुत बढ़िया है। ओवरऑल बहुत ही सही लगा मेरे को ये। एंड ये व्हाइट कलर तो मस्त लुक मारता है भाई सेटअप पे। अगर ब्लूटूथ के साथ चाहिए तो फिर Zebronics is the only option जो कि ये फैसिलिटी दे रहा है, और इतने कम प्राइस में, वो भी इतनी बढ़िया एर्गोनॉमिक फील के साथ। बाकी जेब्रोनिक्स वाले का प्राइस कुछ सेवन हंड्रेड रुपीज के आसपास है, और इतने प्राइस पे ब्लूटूथ माउस आते नहीं है जनरली, और ये तो एर्गोनॉमिक भी है। तो कमेंट में बताना कि तुम्हें कौन सा वाला सबसे बढ़िया लगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, खरीदना चाहो तो वहां जाकर खरीद सकते हो, और इन वीडियोस को भी चेक कर सकते हो। हम मिलेंगे ऐसी किसी मस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।